हेलो स्टूडेंट्स, आज हम आपसे बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश संयुक्त कृषि और प्रौद्योगिकी प्रवेश परीक्षा के बारे में, जिसे हम लोग Uttar Pradesh combined agriculture and technology entrance test के नाम से जानते हैं। तो आज हम बच्चों आपसे जो बात करेंगे वो होगा कि इसमें एलिजिबिलिटी क्या होगी, क्या आपकी योग्यता होगी, कब ये पेपर होते हैं, आपकी एज लिमिट क्या होगी, किस क्लास वाले बच्चों को ये फॉर्म फिल करना चाहिए, ट्वेल्थ पास आउट के लिए क्या रिक्वायरमेंट होगी, ठीक है, आफ्टर ग्रेजुएशन क्या रिक्वायरमेंट होगी, यदि आप पीएचडी करते हैं, ठीक है, तो क्या रिक्वायरमेंट होगी, यदि आप एमएससी करते हैं तो क्या रिक्वायरमेंट होगी, कौन-कौन से स्टूडेंट इसमें एलिजिबल हैं, मैथ्स, बायो, एग्रीकल्चर वाले बच्चे हों या कॉमर्स वाले बच्चे हों, कौन इस फॉर्म को फिल कर सकता है, तो सारी बातें आपसे इसमें हम करेंगे स्टेप बाय स्टेप। तो मैं हूं Ramakant Patel और आप देख रहे हैं SCIENCE ZONE Academy Chhindwara. आइए स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए हुए। तो बच्चों जो एग्जाम कंडक्ट कराने वाली आपकी ऑर्गेनाइजेशन है वो है बच्चों Narendra Dev university of agriculture and technology, ठीक है, अयोध्या। तो ये पेपर कंडक्ट कराने वाली बॉडी है, ठीक है। एग्जाम मोड बच्चों आपका क्या होगा, ऑफलाइन होगा, मतलब पेपर आपके क्या होंगे बच्चों, ऑफलाइन मोड में आपके पेपर होंगे, याद रखेंगे। पेपर कैसे होंगे आपके, ऑफलाइन पेपर होने वाले हैं बच्चों। मीडियम क्या होगा, तो इंग्लिश मीडियम वालों के लिए पेपर इंग्लिश में आएगा, हिंदी मीडियम वाले बच्चों के लिए पेपर हिंदी में आएगा, याद रखेंगे आप लोग। स्टेट लेवल एग्जाम है बच्चों, यूपी ही कंडक्ट कराता है, यूपी के ही आपको सिटी मिलेंगी पेपर देने के लिए, याद रखेंगे। अदर स्टेट वाले बच्चों भी इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं, उनका भी क्या क्राइटेरिया रहने वाला है उस पर भी हम बात करेंगे। कोर्सेज क्या है बच्चों, आपको यूजी कोर्सेज मिलेंगे आपको और पीजी कोर्सेज मिलेंगे। मतलब आप यदि, ठीक है, अंडर ग्रेजुएट हैं, मतलब यदि आप ट्वेल्थ पास आउट हैं तो आपको यूजी कोर्स मिलेगा। यदि आप, ठीक है, बैचलर कंप्लीट हैं, मतलब यदि आपने अपना कॉलेज कंप्लीट कर लिया, यदि आपको मास्टर डिग्री करना है तो आपको पीजी कोर्स भी मिलेंगे। और यदि आपने पीएचडी करना चाहते हैं, ठीक है, तो आपको पीएचडी के लिए भी इसमें आपको entrance टेस्ट देना होगा। सीट कितनी बच्चों, तो पूरे उत्तर प्रदेश में आपको यूजी के लिए, ठीक है, जो गवर्नमेंट तरफ से आपको क्या कराया जाएगा, पेपर कंडक्ट कराया जा रहा है। यदि आप इसमें पास आउट होते हैं तो आपको जो टोटल सीट मिलेगी वो मिलेगी सत्रह सौ चौंतीस सीट मिलेगी, one one thousand seven hundred thirty four seat आपके लिए अवेलेबल है। उसके बाद में यदि आप पीजी कोर्स करना चाहते हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन करना चाहते हैं, यदि आप एमएससी वगैरह करना चाहते हैं तो आपको फाइव हंड्रेड एट्टी थ्री, पाँच सौ तिरासी सीटें खाली मिलेंगी बच्चों। यदि आप पीएचडी करना चाहते हैं उत्तर प्रदेश में तो बच्चों जो बॉडी कंडक्ट एग्जाम कराएगी वो होगी, ठीक है, क्या हमारी नरेंद्र देव यूनिवर्सिटी, जिसमें आपको कितनी सीट मिलेंगी बच्चों इस कंडक्ट बॉडी में, ठीक है, दो सौ अट्ठावन सीटें मिलेंगी जो आपको यूपी के टॉप कॉलेज आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे। कौन-कौन से कॉलेज होंगे यूपी के जिसमें आपको सिलेक्शन मिलेगा उसके बारे में भी हम आपको बताएंगे। वीडियो आप जरूर अंत तक देखें, बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है बच्चों आपके लिए। और डिप्लोमा यदि आप करना चाहते हैं तो हंड्रेड सीट डिप्लोमा के लिए आपको अवेलेबल मिलेंगी यदि आप डिप्लोमा करना चाहते हैं, डिग्री नहीं करना चाहते हैं तो।
और बच्चों आपको यदि ये वीडियो इंटरेस्टेड लगता है तो इसे शेयर जरूर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। हम आपके लिए एग्रीकल्चर से रिगार्डिंग इसी तरीके से नोटिफिकेशन लेकर आते हैं और नए नए वीडियो आपको देखने को मिलेंगे। तो ये था बच्चों हमारा वीडियो। तो इसमें हम आगे यदि हम चलें तो आपका जो, ठीक है, UPCATET का जो एग्जाम होता है बच्चों, ये कब होता है? तो हर मही-, हर साल बच्चों लगभग लगभग जो एवरेज माना जाता है फरवरी से मार्च के माह के आसपास में होता है। इस बार काफी डिले हो गया है, लेकिन पेपर आपका हमेशा क्या होता है बच्चों, फरवरी मार्च में होता है। बारहवीं पास होना जरूरी है यदि आप एग्जाम दे रहे हैं तो, ठीक है। और वो भी साइंस स्ट्रीम से यदि आप हैं तो एज लिमिट आपकी क्या होना चाहिए बच्चों, सोलह वर्ष। सोलह वर्ष से कम बच्चे इस फॉर्म को नहीं भर सकते हैं और अधिकतम बाईस वर्ष होना चाहिए यदि आप बारहवीं पास हैं तो। यदि आप ग्रेजुएशन करना चाहते हैं तो उसमें एज लिमिट का क्राइटेरिया आपका बढ़ जाएगा। एस टी एस सी वालों को बच्चों इस एज लिमिट में क्या है, छूट है। तो यदि वो पच्चीस साल के भी यदि हो गए और यदि सत्ताईस साल के भी यदि हो गए तो वो फॉर्म भर सकते हैं, क्योंकि S T S C O B C को पांच साल की छूट है। तो बाईस साल जनरल वालों के लिए छूट है, उसमें पांच साल और बढ़ा दो तो सत्ताईस साल की इसकी छूट हो जाएगी बच्चों आपकी, ठीक है, S T S C O B C वाले बच्चों के लिए। तो मैक्सिमम लिमिट क्या है बच्चों, जनरल वालों के लिए बाईस वर्ष है और S T S C O B C वालों के लिए सत्ताईस वर्ष मैक्सिमम एज लिमिट है। सिलेबस क्या होगा बच्चों, तो पीसीबी वालों के लिए ये सिलेबस होगा, आप देख सकते हैं। उनको जनरल स्टडी, Chemistry आएगी, बायोलॉजी आएगी, Physics आएगी, ठीक है। ये सारे टॉपिक आप देख, देख सकते हैं। पीसीएम वालों के लिए ये टॉपिक आप देख रहे हैं, ये टॉपिक मिलेंगे। यदि आप क्या हैं बच्चों, ठीक है, पीएचएस से हैं बच्चों, तो आपको ये टॉपिक देखने को मिलेंगे। तो आप टॉपिक का स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। इन टॉपिकों पर आपको क्या करना पड़ेगा बच्चों, प्रिपरेशन करना होगा। जल्दी से आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए बच्चों। तो स्टूडेंट यदि हम बात करेंगे, यदि आपको क्या करना है, बीएससी ऑनर्स एग्रीकल्चर करना है, बीएससी ऑनर्स हॉर्टिकल्चर करना है, तो आपको ट्वेल्थ पास आउट चाहिए। और सब्जेक्ट क्या बच्चों, यदि आप एग्रीकल्चर से हैं तो सिक्सटी परसेंट होना चाहिए ट्वेल्थ में। यदि आप पीसीबी से हैं तो आपको हॉर्टिकल्चर मिलेगा बच्चों सिक्सटी परसेंट से। यदि आप फॉरेस्ट्री से करना चाह रहे हैं तो पीसीएम होना चाहिए सिक्सटी परसेंट के साथ में आपका, ठीक है। ट्वेल्थ के परसेंटेज की बात करेंगे, ट्वेल्थ में इतना परसेंट होगा तभी आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। यदि आप बैचलर ऑफ वेटनरी साइंस कर रहे हैं तो ट्वेल्थ में आपके क्या होना चाहिए बच्चों, पीसीबी या पीसीएमबी के साथ में, ठीक है, फिफ्टी परसेंट होना चाहिए। यदि आप होम साइंस कर रहे हैं तो ट्वेल्थ में आपको आर्ट्स के साथ में या पीसीएम, पीसीबी, ठीक है, एग्रीकल्चर के साथ में सिक्सटी परसेंट का होना, ठीक है, अति आवश्यक होगा। तो बच्चों ये आपके कोर्सेज रहे हैं, ये सारे आपके कोर्सेज हैं, ये क्लासेस ट्वेल्थ पास आउट वाले के कोर्सेज हैं। इसके बाद में हम बीएससी वालों के लिए बताएंगे आपको, ठीक है। और सारे आप देख सकते हैं आपका क्राइटेरिया क्या है, मिनिमम परसेंटेज क्या, तो आप मिनिमम परसेंटेज भी देख लीजिए यहाँ पर। यदि हम बात करेंगे यदि आप एमएससी करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको बीएससी एग्रीकल्चर में कितने परसेंटेज होना चाहिए। यदि आप एमएससी करना चाहते हैं किससे, ठीक है, बायोकेमिस्ट्री से या इकोनॉमिक्स से करना चाहते हैं या एग्रीकल्चर इकोनॉमिक्स से करना चाहते हैं, मैनेजमेंट से करना चाहते हैं, एग्रोनॉमी से या Animal Husbandry से, डेयरी टेक्नोलॉजी से, लाइव स्टॉक एंड प्रोडक्शन से करना चाहते हैं, या जेनेटिक्स प्लांट ब्रीडिंग से करना चाहते हैं, सॉइल साइंस से करना चाहते हैं या soil and science and agriculture chemistry से करना चाहते हो तो 60 परसेंट आपका बीएससी में होना जरूरी है। तो बच्चों आप कोई भी कोर्स करें, आपके किसी भी क्लास में 60 परसेंट हो है यदि होते हैं तो बहुत अच्छी बात है, आप किसी भी एग्जाम पर में क्या कर सकते हैं, क्वालिफाई हैं। एमएससी यदि आप होम साइंस करना चाहते हैं तो भी 60 परसेंट है आपके बीएससी में होना चाहिए। एमएससी यदि आप एग्रीकल्चर बायोटेक्नोलॉजी करना चाहते हैं तो भी आपके 60 परसेंट होना चाहिए। किसमें? आपके बीएससी एग्रीकल्चर में, प्लेन बीएससी में या हॉर्टिकल्चर में या बायोटेक्नोलॉजी बीएससी में होना चाहिए, तब जाके आपको एमएससी में एडमिशन मिलेगा। बच्चों यदि हम बात करें, आप यदि एमएससी करना चाहते हैं तो सभी में 60 परसेंट दिए हुए हैं, आपको 60 परसेंट जरूरी है। यदि आप मास्टर इन वेटनरी साइंस करना चाहते हैं तो आपको जो है बैचलर ऑफ वेटनरी साइंस में, ठीक है, जो आपका, ठीक है, डिग्री है वो 5.50 की होना चाहिए, याद रखेंगे आप लोग, ठीक है, ग्रेड की होना चाहिए, ये आप जरूर याद रखेंगे बच्चों, ठीक है। ओजीपी आपका कितना होना चाहिए, 5.50 होना चाहिए, याद रखेंगे आप लोग। तो ये आपकी क्वालिफिकेशन है बच्चों। एमएससी यदि आप एग्रीकल्चर करना चाह रहे हैं, मेट्रोलॉजी करना चाह रहे हैं या हॉर्टिकल्चर करना चाह रहे हैं या नेमेटोलॉजी करना चाहते हैं तो आपके, ठीक है, एग्रीकल्चर में या फिर आपका हॉर्टिकल्चर में बीएससी में 60 परसेंट होना चाहिए। एमएससी यदि स्टैटिस्टिक्स से करना है यदि आपको तो 60 परसेंट होना चाहिए आपका एग्रीकल्चर में, हॉर्टिकल्चर में। यदि आप एग्रीकल्चर या हॉर्टिकल्चर या फॉरेस्ट्री से हैं और यदि आप क्या करना चाहते हैं, एंटोमोलॉजी करना चाहते हैं, प्लांट पैथोलॉजी करना चाहते हैं, प्लांट, ठीक है, साइकोलॉजी करना चाहते हैं या क्रॉप, ठीक है, फाइकोलॉजी करना चाहते हैं या सीड साइंस करना चाहते हैं, जितने भी आप कोर्स करना चाहते हैं सिक्सटी परसेंट का क्राइटेरिया आपको उत्तर प्रदेश में देखने को मिलेगा बच्चों। यदि एज लिमिट की बात करें तो आपका बच्चों, ठीक है, 17 ईयर आपकी क्या होना चाहिए बच्चों, एज लिमिट आपकी माना गया है, मिनिमम एज लिमिट माना, मा, माना गया है और 23 वर्ष आपकी क्या है, मैक्सिमम एज लिमिट माना गया है, याद रखेंगे आप लोग। और S T S C O B C वालों को 5 परसेंट का क्या है बच्चों, यहाँ पर रिलैक्सेशन है, तो याद रखना चाहिए आप 16, ठीक है, एज आपकी होना चाहिए कम से कम 16 ईयर्स यदि आपकी है, ठीक है, 16 ईयर प्लस यदि आपकी एज है तो आप ये फॉर्म को भर सकते हैं। यदि आप क्या करना चाहते हैं बच्चों, ठीक है, तो ये देखिए 16 ईयर एज लिमिट है, मैक्सिमम 22 ईयर है, तो एक साल का और रिलैक्सेशन दिया गया है, 16 आपकी एज होना चाहिए। और यदि 22 साल यदि आपकी मैक्सिमम हो चुकी तो आप फिर ये फॉर्म फिल नहीं कर सकते हैं। जनरल वाले, जन S T S C O B C वालों को 5 साल की एज लिमिट में छूट मिलेगी। यदि आप ये फॉर्म भरना चाहते हैं तो फीस जनरल वालों को लगेगी बच्चों बारह सौ पचास रुपये, ठीक है, और ओबीसी वालों को भी बारह सौ पचास, S T S C वालों को वहीं पर लगेगी बच्चों, ठीक है, एक हज़ार पचास रुपये फॉर्म फीस लगेगी। यदि आप किसका फॉर्म भरना चाहते हैं, उत्तर प्रदेश संयुक्त कृषि और प्रौद्योगिकी प्रवेश परीक्षा, जिसे हम लोग यूपी, ठीक है, सी ए टेट के नाम से जानते हैं, इसका यदि आप फॉर्म भरना चाहते हैं तो एडमिट कार्ड आपको वेबसाइट में मिल जाएगा बच्चों। जब भी आप पेपर देने जाएं तो आपको क्या करना बच्चों, आपको पैन कार्ड, वोटर आईडी या ड्राइविंग लाइसेंस साथ में लेकर जाना है, या तो आप क्या ले जा सकते हैं बच्चों, आधार कार्ड आपको साथ में लेकर चलना है। फॉर्म फिल करते समय बच्चों आपको आधार कार्ड, ठीक है, टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट, फोटो, आपकी सिग्नेचर, ठीक है, और डोमिसाइल यदि आप वहाँ के मूल निवासी तो मूल निवासी प्रमाण पत्र लगेगा बच्चों आपको। ये सारी चीज़ें आपको संभाल कर रखना है और आप आधार कार्ड अपडेट जरूर करा लीजिए।
बच्चों, आधार कार्ड आप जरूर अपडेट करा लीजिए। ये सारी जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट्स करके जरूर बताएं। नेक्स्ट वीडियो बच्चों हम सिलेबस के ऊपर बनाने वाले हैं और आपके डॉक्यूमेंट्स के ऊपर, साथ ही साथ में बताएंगे कि टॉप एग्रीकल्चर कॉलेज जो उत्तर प्रदेश के हैं वो कौन-कौन से होने वाले हैं। तो हमारे चैनल के साथ आप बने रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you. Thank you for watching this video. Have a nice day.